Hello students, welcome to swami vivekanand institute. My name is Shaheen and in this lecture video we are going to discuss a new topic of marketing management. और marketing management के ऑलरेडी मैं चार लेक्चर्स आप लोगों को दे चुकी हूँ, जिसमें marketing management की बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस किया है। जैसे लास्ट लेक्चर में ही हम लोगों ने एसटीपी के बारे में पढ़ा था, marketing management क्या होता है, फोर पी कौन-कौन से होते हैं, फोर पीज मार्केटिंग मिक्स क्या होती है और उसको एक्सटेंड करके थ्री पीज और लाए गए हैं। तो ये सब ओवरऑल marketing management की बात हो रही है और इसी को कैरी फॉरवर्ड करते हुए आज डिस्कस करेंगे हम लोग प्रोडक्ट के डिसीजंस। वो कौन-कौन से डिसीजंस होते हैं जो कि प्रोडक्ट को अफेक्ट करते हैं, क्योंकि फोर मार्केटिंग फोर पीज के अंदर जो प्राइस होता है, प्रोडक्ट होता है, प्लेस, प्रमोशन, सबसे पहले प्रोडक्ट आता है। तो प्रोडक्ट होता क्या है, प्रोडक्ट में क्या-क्या रिलेटेड होता है, उन सब चीज़ों की बात हम आज करेंगे। नाउ प्रोडक्ट डिसीजंस की बात करूं तो प्रोडक्ट डिसीजन मार्केटिंग के अंदर होता है जो कि कंपनीज माइंडफुल डिसीजन, कंपनी जो कि अपने दिमाग से सोचती है और डिसीजंस लेती है, छोटे-छोटे डिसीजन या बड़े-बड़े डिसीजन, दोनों मेजर माइनर दोनों डिसीजंस जब किससे रिलेटेड होते हैं, प्रोडक्ट से रिलेटेड होते हैं और you can say four P's से रिलेटेड होते हैं। ठीक है, फर्स्ट इसमें जो फर्स्ट रैंक आती है फोर पीज में वो आती है प्रोडक्ट की, product, price, place, promotion. So organisation take these decision, organisation ये जो डिसीजंस लेती है ये चारों, their objectives and become profitable in the long run. तो उनका जो मेन मकसद होता है वो यही होता है कि लॉन्ग रन में उनकी जो इनकम है, जो इनकी प्रॉफिटेबिलिटी है वो इंक्रीज हो सके। सो, इस तरीके से वो उनके सारों के डिसीजंस को लेते हैं। Now the next one is जो प्रोडक्ट डिसीजंस होते हैं वो बहुत ज़रूरी है मार्केटिंग डिसीजंस के लिए, made at different various levels, अलग-अलग लेवल्स में बताए गए हैं। दीज डिसीजंस ब्रॉडली कवर, इनके अंदर क्या-क्या आता है देखो, new product development. New product development का मतलब ऐसा हो सकता है कि बिल्कुल मैं मान लो प्रोडक्ट का लॉन्च कर रही हूँ तो बिल्कुल ऐसे प्रोडक्ट की लॉन्च करूँ जो बिल्कुल नया है, जिसके बारे में ना तो किसी ने सुना है ना उसके बारे में कोई रिसर्च की गई है, बिल्कुल न्यू हो सकता है। या तो ऐसा हो सकता है कि ऑलरेडी मैं उस प्रोडक्ट को लॉन्च कर चुकी हूँ, उसमें कुछ वेरिएशंस करके लॉन्च कर रही हूँ, या कहते हैं ना कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हिसाब से नया वर्जन आता है तो उसको, तो ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। जैसे न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट, नया डेवलपमेंट हुआ, कुछ कुछ मॉडिफिकेशन हुआ, कुछ हटाया गया उस प्रोडक्ट में से या कुछ बढ़ा दिया गया। जैसे आप देखते हो कोलगेट, कि कितने फ्लेवर्स होते हैं, है ना। जो आपका टूथपेस्ट है कोलगेट, इनके कितने सारे फ्लेवर्स हैं और आप बताते हो, आप देखते भी हो कि डेली के बेसिस पे कुछ ना कुछ सॉल्ट वाला, चारकोल वाला, डिफरेंट डिफरेंट आते रहते हैं। तो क्या है कि या तो कुछ एलिमिनेट कर दिया या तो कुछ मॉडिफिकेशन कर दी, उसमें बढ़ा दिया या घटा दिया। Variant and visual elements, product mix and line, इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। हाउएवर, जो वेयर हाउसिंग एक ऐसी एक्टिविटी होती है that does not comes under the span of product decision. Warehousing एक ऐसी डिसीजन होती है जो कि प्रोडक्ट डिसीजन में नहीं आता। रीजन बताती हूँ। मान लो एक प्रोडक्ट बनाया मैंने, पेन, पेन बन रहा था, पेन में रॉ मटेरियल यूज हुआ, क्या क्या प्लास्टिक यूज हुई, उसकी निप यूज हुई वगैरह वगैरह। रॉ मटेरियल से हम वर्क इन प्रोग्रेस पे आए, वर्क इन प्रोग्रेस से वो क्या हो गया, फिनिश गुड्स बना, ठीक है। फिनिश गुड्स तक ही प्रोडक्ट का काम है। उसके बाद अब उसे बेचा जाएगा तो क्या किया जाएगा, एक वेयर हाउस में रखा जाएगा। तो प्रोडक्ट से रिलेटेड थोड़ी है उसका डिसीजन, वो तो आपका जो लॉजिस्टिक वाला पार्ट होता है उसका पार्ट होता है, जहाँ पे हम एक प्रोडक्ट को बनाने से लेके प्रोडक्ट के एंड यूजर्स तक पहुँचाते हैं। तो एंड यूजर्स तक पहुँचाते हैं तो वो वेयर हाउसिंग का पार्ट आता है उसमें, तो वो, अ, वेयर हाउसिंग इसमें नहीं है। This is because its core function is the storage of goods, क्योंकि वेयर हाउसिंग तो स्टोर करना होता है ना, selling and distribution as and when required. Warehouse का मतलब होता है कि प्रोडक्ट को संभाल के रखना, उसके बाद सेलिंग करना, परचेज करना, प्रोडक्ट तो बन गया। इसीलिए जो वेयर हाउसिंग होता है वो इसका पार्ट नहीं होता। ये इंपॉर्टेंट मार्क कर लो क्योंकि आपसे ऑप्शन में पूछा जाएगा कि which, which, uh, which one of the following is not the part of product decision. तो आपसे चार पांच ऑप्शन दिए जाएंगे, तो उसमें से वेयर हाउसिंग को आपको क्या करना है, हटा देना है, क्योंकि warehousing is not the part of product decision. Now the factors affecting product decision, वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं, जैसे कि ग्रोथ, ग्रोथ, मार्केट का share, cash flow, profitability. Growth कैसे, जैसे प्रोडक्ट में कुछ ना कुछ आप इम्प्रूवमेंट लाते रहोगे या न्यू प्रोडक्ट लाइन लाते रहोगे तो क्या करेगा, प्रोडक्ट में इम्प्रूवमेंट आई और उसकी वजह से जो ग्रोथ हुई। मार्केट शेयर भी प्रोडक्ट की वजह से क्या होता है, प्रोडक्ट में इम्प्रूवमेंट लाओगे या प्रोडक्ट की डिसीजंस को अच्छा करोगे तो मार्केट शेयर भी क्या होगा आपका, बढ़ेगा। कैश फ्लो इनफ्लो पे भी प्रोडक्ट डिसाइड करता है। अगर आपका इनफ्लो एंड आउटफ्लो बहुत ही अच्छा है, इनफ्लो एंड आउटफ्लो बहुत ही अच्छा है, तो उस केस में क्या होगा, आपका जो प्रोडक्ट है वो क्या करेगा, फुलफिल करेगा मार्केट के अंदर कैश फ्लो पोजीशन के हिसाब से। और प्रॉफिटेबिलिटी भी आपको अच्छी खासी होगी क्योंकि आपका प्रोडक्ट अच्छा है, आप प्रोडक्ट के अंदर, अ, कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, और क्या कर रहा है, प्रो-, जो प्रोडक्ट है वहाँ से वो इन्वेस्टमेंट करके आपको रिजल्ट दे रहा है। अब प्रोडक्ट क्या है? कोई भी चीज, anything of value that fulfils the requirement of the end users. End user कौन हो गया? कंज्यूमर। ये हो गई आपकी फैक्ट्री या मैन्युफैक्चरर, कुछ भी बोल सकते हो। तो एंड यूजर्स तक जो पहुंचाए, कंज्यूमर तक जो पहुंचाए, उसकी सेटिस्फेक्शन को फुलफिल करे, कोई भी चीज, एनीथिंग ऑफ वैल्यू, कोई भी चीज जो कि एंड यूजर की रिक्वायरमेंट को पूरा करे वो है प्रोडक्ट। क्या क्या हो सकता है? वो गुड्स भी हो सकता है, सर्विसेज भी हो सकते हैं। गुड्स का एग्जाम्पल दो, गुड्स का एग्जाम्पल पेन हो गया, सर्विसेज का एग्जाम्पल इंश्योरेंस हो गया, इंश्योरेंस इज अ सर्विस, ठीक है। टेंजिबल हो गया फर्नीचर, इनटेंजिबल हो गया कॉपीराइट्स वगैरह, ठीक है, फिजिकल हो गया और साइकोलॉजिकल। साइकोलॉजिकल का मतलब है जब आप प्रोडक्ट को बेचते हो ये कह के कि <clears throat> 99 मतलब वैसी वाली पॉलिसीज के थ्रू, तो वो साइकोलॉजिकल आता है। Customer and the customer and competitors largely depend upon the product. जो कस्टमर है, जो कॉम्पिटिटर है, वो किस पे डिपेंड करते हैं? प्रोडक्ट के ऊपर जो कंपनी ऑफर करती है। इसीलिए प्रोडक्ट के केवल फीचर्स अच्छे से बात नहीं बनती, प्रोडक्ट में पैकेजिंग, प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट, प्रोडक्ट की प्रमोशन, बहुत सारे फैक्टर्स और इन्वॉल्व होते हैं प्रोडक्ट को क्लियर आउट करने के लिए। नाउ जो प्रोडक्ट है उसमें कुछ लेवल्स हैं, जैसे कि कौन-कौन से लेवल हो गए? कोर प्रोडक्ट जो कि मेन है, जैसे वीट हो गया, इसके अंदर कोई पैकेजिंग नहीं है, बेसिक चीज़ है, ये हमें नीड की होती है, बेसिक नीड की है। उसके बाद उसमें कुछ मॉडिफिकेशन कर देते हैं, जैसे पैकेजिंग वगैरह हो गई, तो ये हो गया आपका बेसिक नीड। फिर उसके बाद, अ, एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट, <clears throat> इस रॉ मटेरियल से जो रिजल्ट निकल के आएगा, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो वीट से, वीट से ऐसी रोटी बनेगी, तो दैट इज एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट। और फिर उससे और क्या-क्या एडिशनल बेनिफिट्स मिल सकते हैं, वो ऑगमेंटेड प्रोडक्ट होता है। और फिर पोटेंशियल प्रोडक्ट होता है जो हमने सोचा भी नहीं है, एक प्रोडक्ट में जो हमने सोचा भी नहीं है और क्या हो सकता है। क्या हो गया ये कोर प्रोडक्ट बेसिक, इसमें कुछ चेंजेस कर दिए, पैकेजिंग वगैरह कर दी, तो बेसिक। एक्सपेक्टेड जो हम उम्मीद कर रहे हैं कि ऐसा रिजल्ट निकल के आएगा, ऑगमेंटेड कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देना, और पोटेंशियल वो रिजल्ट निकल के आना जो कि हमने एक्सपेक्ट भी नहीं किया। नाउ कोर और जेनेरिक प्रोडक्ट, रॉ प्रोडक्ट होता है, एग्जाम्पल क्या सीखा अभी आपने, wheat, raw product that satisfy the customers primary need, customer की प्राइमरी नीड्स को समझा। कोर प्रोडक्ट कहाँ से होता है, is at its raw form, not bearing any brand name, कोई ब्रांड नेम नहीं है ना, सिंपल सिंपल क्या लिखा हुआ है, वीट था, राइस था, रिमेन्स अनडिफरेंशिएटेड, जिसको हम अलग नहीं कर सकते, कोई भी ब्रांड का लो, कोई भी, कहीं का भी हो, वो क्या होगा, एक जैसा ही होता है। नाउ बेसिक प्रोडक्ट क्या होता है, जब कोर प्रोडक्ट के अंदर हम क्या कर देते हैं, कुछ एडिशनल कर देते हैं, differentiated from the rest become the basic product. Example समझो, जब हम कुछ ऐड कर देते हैं, add some necessary features to the product, जैसे ब्रांड नेम दे दिया, पैकेजिंग लगा दी, लेबल लगा दिया। तो जैसे कि हमने बता दिया कि ये आटा जो है, ये व्हीट फ्लोर किसका है, फॉर्च्यून चक्की फ्रेश आटे का, तो ये क्या हो गया आपका, नेक्स्ट आ गया। फिर उसके बाद एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट कौन सा होता है, these product include key features, इसमें खूबियाँ होती है, कस्टमर लुक फॉरवर्ड, जो कस्टमर देख रहा है कि ऐसा रिजल्ट निकल के आएगा। It also contain standard feature of a product, जैसे कि चपाती बनेगी किससे, व्हीट फ्लोर से, तो ये हो गया आपका एक्सपेक्टेड। ऑगमेंटेड प्रोडक्ट क्या हो गया, to differentiate product from competitors, companies add distinctive features. जैसे कि मान लो बिस्किट तो सब कंपनी दे रही है, लेकिन कोई कंपनी है मान लो उसके ऊपर बिस्किट का चोको चिप्स है, तो ये क्या है, इसका एक चोको चिप्स, हाँ, कि इसकी एक डिफरेंट डिफ्रेंशिएट है, डिफ्रेंशिएट कर रहा है ना कॉम्पिटिटर, हम तो ये सब दे रहे हैं, और एक है जो कि एक एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी दे रहा है, वो हो गया आपका ऑगमेंटेड प्रोडक्ट में। These addition depend on the market, market के सर्वे के ऊपर कि प्रोडक्ट किस टाइप का चाहिए, सर्वे वगैरह करते हैं तो बताते हैं कि हमें ये एडिशनल क्वालिटी चाहिए। They try to create unique selling propositions, USP बोलते हैं जिसको, फॉर देयर प्रोडक्ट। जैसे कि brown bread and cookies, cookies में कुछ एडिशनल कर दिया है ना, तो ये वाला कौन सा हो गया, augmented product. Next one is potential product. Potential product का क्या मतलब होता है, it refers to all the possible features, सारे के सारे, that a product can have in the future, जो कि अभी तो नहीं है लेकिन इन फ्यूचर हो सकते हैं, ठीक है। These features depend on the market condition, ये मार्केट की कंडीशन और इकोनॉमिक चेंजेस के ऊपर डिपेंड करती है। तो होपफुली आपको लेवल्स क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। एक बार अच्छे से देख लो, कोर प्रोडक्ट होता है जिसमें कुछ भी डिफरेंशिएटेड वाला नहीं होता। उसके बाद होता है आपका बेसिक प्रोडक्ट। बेसिक प्रोडक्ट में कोर प्रोडक्ट के अंदर कुछ ना कुछ ब्रांडिंग कर देते हैं, कुछ ना कुछ चेंजेस कर देते हैं, तो वो बेसिक प्रोडक्ट के अंदर आता है। Expected product is the result, जो आपका रिजल्ट निकल के आता है बेसिक प्रोडक्ट से, उसको हम एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट बोलते हैं। जैसे चपाती वीट से निकल के आई चपाती। और जब कुछ एडिशनल बेनिफिट्स दे दिए जाते हैं जो कि कॉम्पिटिटर्स के पास नहीं है, आपके पास है, तो वो ऑगमेंटेड प्रोडक्ट में आते हैं। और पोटेंशियल प्रोडक्ट वो होता है जो कि अभी इन प्रेजेंट अवेलेबल नहीं है, बट फ्यूचर में उसकी अवेलेबिलिटी के चांसेस हैं, जो कि इकोनॉमिक चेंजेस की वजह से या डिमांड की वजह से आ सकते हैं। Now the major product decision, जो मेजर प्रोडक्ट डिसीजंस होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, ये सारे के सारे डिसीजंस इंपॉर्टेंट हैं आपके प्रोडक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों?
क्योंकि जब आप प्रोडक्ट का डिसीजन लेते हो तो ना केवल सिर्फ प्रोडक्ट नहीं बनाना, आपको प्रोडक्ट इतना अच्छा बनाना है कि वो कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट से अलग हो, ठीक है, not in terms of only the product के features, in terms of branding, in terms of packaging, in terms of promotion, सारे के सारे। जैसे कि नया प्रोडक्ट या प्रोडक्ट मिक्स, ठीक है, प्रोडक्ट मिक्स किस टाइप्स का होना चाहिए, प्रोडक्ट लाइन कैसा होना चाहिए, उसका डिजाइन कैसा होना चाहिए, उसकी ब्रांडिंग कैसी होनी चाहिए, पैकेजिंग कैसी होनी चाहिए, लेबलिंग, पोजीशनिंग, सपोर्ट। आप आफ्टर सेल सर्विस क्या दे रहे हो प्रोडक्ट के बारे में, वो भी प्रोडक्ट से इंपॉर्टेंट होता है। ना सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं कि न्यू प्रोडक्ट डिसीजन। नए प्रोडक्ट डिसीजन कौन सा होता है? A new product incorporates the elements of newness. जो नया प्रोडक्ट होता है ये किसके बारे में बात करता है कि इस प्रोडक्ट के अंदर क्या नया है जो और कॉम्पिटिटर्स नहीं दे रहे। Newness and varies from the existing one, जो पहले का, ऐसा भी हो सकता है, देखिए जैसे कोलगेट में आ, मान लो कि आपके एक, एक तो था चारकोल वाला, ठीक है, पहले आया था सॉल्ट वाला, फिर उस उन्होंने दूसरा कर दिया चारकोल वाला। तो ये क्या है, आपको क्या दिखा रहा है कि एक तो आप अवेलेबल था ही, दूसरा भी आपने अवेलेबल करा दिया, या तो बिल्कुल नया लिया हो या तो जो ऑलरेडी अवेलेबल है उसमें कुछ नया दिखा दो, ठीक है, या तो बिल्कुल न्यूनेस हो या तो जो ऑलरेडी अवेलेबल है उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस कर दो। न्यू फीचर्स, क्वालिटी और can be introduce differently. Besides adding new product can result in growth. नई ग्रोथ हो गई, प्रॉफिटेबिलिटी हो गई, मार्केट का शेयर बढ़ गया and so on. To remain profitable और बिजनेस को बढ़ावा बढ़ावा बढ़ाने के लिए day to day changes, day to day updation, day to day version की ज़रूरत होती ही होती है। Profitable and maintain sales, organization need to launch new product. However, the product may fail, so the marketer must, uh, take new product decision. देखो, uh, हम, हम बोलते हैं कि नए नए चेंजेस हम लेके आ रहे हैं प्रोडक्ट में, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी लेके आ रहे हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी क्या होता है, प्रोडक्ट फेल हो जाता है और उस केस में भी हमें न्यू प्रोडक्ट का डिसीजन लेना पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट की बात करो तो जो प्रोडक्ट डिसीजंस होते हैं उसके अंदर कौन-कौन से डिसीजन होते हैं। मान लो ओरिजिनल प्रोडक्ट जो आपका चल रहा है, या आपने उसमें कुछ इम्प्रोवाइज्ड वर्जन किया है, कुछ मॉडिफिकेशन करी है, टेन परसेंट का ऑफ वगैरह वाली चीज़ें की है, डेवलपमेंट ऑफ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के अंदर आपकी अंडर डेवलप चल रही है बहुत सारी चीज़ें और नया प्रोडक्ट बनाया है। तो ये सारे फैक्टर्स कौन से होते हैं, इंपॉर्टेंट है, जो कि डिसीजंस में, प्रोडक्ट के डिसीजंस में हेल्प करते हैं। तो इस लेक्चर के अंदर हम लोगों ने कौन-कौन से पॉइंट्स को देखा है, एक नई न्यू प्रोडक्ट के बारे में पढ़ा है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसको ही कैरी फॉरवर्ड करके बाकी सारे पॉइंट्स को भी डिस्कस करेंगे और इन डिटेल में डिस्कस करेंगे।
ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, लेक्चर्स को गो थ्रू करना है, सारे लेक्चर्स को, ताकि आपका मार्केटिंग का कोई भी topic with P Y Qs, P Y Q भी हम लोग करेंगे धीरे धीरे, तो वो भी पूरा अच्छे से कवर हो सके और एग्जाम में आप लोग बहुत अच्छे से एग्जाम को अटेम्प्ट कर पाओ। अब आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर वीडियो में मिलेंगे और कोई भी टाइप का आपका डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। Thank you for watching.